हेलो दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel anoop study में। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको सिखा रहे हैं जो है कि विद्युत, यानी कि क्लास 10 का जो है कि विद्युत चैप्टर चल रहा है और विद्युत में जो है कि पार्ट वन आपको बता दिया गया है और अभी तक आप उसे नहीं देख पाए हैं तो हमारे डिस्क्रिप्शन लिंक में जाइए, वहाँ पे पार्ट वन जो है कि आपको मिल जाएगा। यानी कि वहाँ पे क्लिक कीजिए और पार्ट वन को सबसे पहले समझ लीजिए, उसके बाद जो है पार्ट टू को आप स्टार्ट कीजिए। चलिए, यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा और यदि वीडियो अच्छा नहीं लगेगा तो अनलाइक जरूर कीजिएगा और हमें कमेंट करके जरूर बताएँ कि वीडियो आपको कैसा लगा है। चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक, ठीक है। चलिए स्टार्टिंग करते हैं। इसमें आपको टोटल चार क्वेश्चन बताए जाएंगे। टोटल कितने क्वेश्चन बताए जाएंगे? चार क्वेश्चन, जिसमें से आपके दो क्वेश्चन इस अभी बताएंगे, इसके बाद दोनों क्वेश्चन को जो है कि हम लोग सॉल्व कराएंगे आपको, तो जो है कि इसके बाद और दो क्वेश्चन बताया जाएगा इसी वीडियो में। चलिए स्टार्ट करते हैं। करिए जब एक यानी कि दो आपका दिया गया है, कह रहे कि जब ए पहला दिया हुआ कि एक ओम तथा दस के घात छह ओम, यानी कि जब दो रेजिस्टेंसों को ए में दे रहा है कि जब दो रेजिस्टेंस हैं, यानी कि एक ओम का है तथा दस घात छह ओम का, यदि ये दो रेजिस्टेंस है, दूसरा दे रहा है यदि एक ओम दस के घात तीन ओम, यानी कि तथा दस घात छह ओम के प्रतिरोधों प्रतिरोध पार्श्वक्रम में संयोजित किया जाता है। सबसे पहले आप लोग ये समझिए कि पार्श्वक्रम होता क्या है। देखिए तो पार्श्व पार्श्वक्रम की बात की जाए तो ये आपका जो ये क्रम चलता है, सबसे पहले ये समझिए, ये जो आपका क्रम है ये आपका श्रेणी क्रम कहलाता है। कौन सा क्रम है? श्रेणी क्रम। लेकिन आपका दे रहा है कि जो भी आपका रेजिस्टेंस लगाया गया है सभी रेजिस्टेंसों को जो एक पार्श्व क्रम में, पार्श्व क्रम का मतलब होता है समांतर क्रम, ठीक है दोस्तों, पार्श्व क्रम का क्या मतलब क्या होता है? समांतर क्रम। जैसे आपका ये रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है, ठीक है, और जैसे अलग और रेजिस्टेंस हम लगा दिए, ठीक है, तो ये आपका कहलाया जाएगा, मान लेते हैं या ये सिरा हो गया, ये क्या बी, तो हम लोग इसको बोल सकते हैं कि ये आपका जो रेजिस्टेंस लगाया गया है ये पार्श्व क्रम में है, यानी कि आपका है ये समांतर क्रम में। इस क्रम में है, समांतर क्रम को ही एक रूप से पार्श्व क्रम बोला जाता है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। पहले ये आपको क्या कह रहा है पहले वो समझिए। कह रहा है कि यदि एक अरे एक ओम है, एक जो है दस घात छह ओम है, दूसरा भी बी भी आपका दिया गया है, कह रहा है प्रतिरोधों को पार्श्व क्रम में संयोजित किया जा रहा है, किया जाता है, तो इनके तुल्य प्रतिरोध में, प्रतिरोध के संबंध में आप क्या निर्धारित करेंगे। यानी कि जब दोनों प्रतिरोध यानी ए और बी वाले प्रतिरोधों को यदि हम लोग समांतर क्रम में जोड़ेंगे और उसका जो रेजिस्टेंस, दोनों का जो समांतर क्रमों का रेजिस्टेंस प्राप्त होगा आपका, यानी समतुल्य जो है कि रेजिस्टेंस प्राप्त होगा, तो आपका उनमें संबंध बताना है कि संबंध में आप क्या उसको कह सकते हैं। तो एक बात आप याद रखिएगा, जब भी हम लोग किसी भी रेजिस्टेंस को यदि हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, इन बातों को याद रखिएगा, तभी आपको जो क्वेश्चन समझ में आ जाएगा क्या कहने का इसका तात्पर्य है।
ये मान लेते हैं आर वन है, are to है, ये क्या है, आर थ्री. करें कि यदि पहले तो हम लोग आप, आप जो है कि पढ़े भी होंगे विद्युत में कि यदि रेजिस्टेंसों को यदि श्रेणी क्रम में हम लोग रेजिस्टेंस जोड़ते हैं तो उसका मान बढ़ता है। यदि रेजिस्टेंसों को यदि श्रेणी क्रम में ये जोड़ा जाए इस तरह से तो इनका मान ये आपका जो है कि बढ़ता है, यानी कि श्रेणी क्रम में जब जोड़ा जाता है उनका मान रेजिस्टेंसों का समतुल्य जो भी प्रतिरोध होता है वह बढ़ता है। लेकिन इसी को यदि पार्श्व क्रम यानी कि समांतर क्रम में जोड़ा जाता है तो इन रेजिस्टेंसों का जो मान होता है घटने लगता है। तो वही आपको ये बताना है कि आखिर में जो दोनों रेजिस्टेंस जोड़े जा रहे हैं ए और बी वाले टोटल, उनमें जो है संबंध क्या है और जो आपका रेजिस्टेंस टोटल प्राप्त होगा क्या उसमें रेजिस्टेंस का मान बढ़ रहा है या घट रहा है, यही आपको सिर्फ उसमें गणना करनी है। तो सबसे पहले हम लोग ए वाले को निकालेंगे कि आखिर में इसका तुल्य प्रतिरोध कितना है, समतुल्य प्रतिरोध। उसके बाद बी वालों को निकालेंगे कि उसका समतुल्य प्रतिरोध कितना है। साथ में जुड़े रहिएगा और लास्ट तक वीडियो जरूर देखिएगा ताकि आपको हर एक टॉपिक जो है कि समझ में आ जाए। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। पहला आपका क्या है देखिएगा, सबसे पहले नंबर ए हल किया जा रहा है, यानी कि ए में आप लोगों को ये कह रहा है कि जो आपका एक ओम है पहला, यानी कि आर वन यदि आपका कितना ओम का है, एक ओम का। रेजिस्टेंस दूसरा कितना है, are to आपका है दस के घात छः ओम। दस के घात छः ओम का मतलब यह हुआ कि एक पर आपका कितना जीरो बढ़ेगा, छः जीरो। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि इतना ओम हो गया। तो दो ओम तो है, यानी कि रेजिस्टेंस जो है कि दो तो लगाया गया है, लेकिन एक रेजिस्टेंस अधिक है, दूसरा क्या है, कम। यदि हम लोग इसको पार्श्व क्रम में यदि जोड़ते हैं तो क्या इसका समतुल्य प्रतिरोध जो आ रहा है यह कम होगा या अधिक होगा। चलिए हम लोग गणना कर लेते हैं। लिखेंगे, लिखेंगे पार्श्वक्रम, पार्श्वक्रम का समतुल्य प्रतिरोध, यानी कि आप लोग लिखेंगे कि पार्श्वक्रम में समतुल्य जो प्रतिरोध है, पार्श्वक्रम में समतुल्य प्रतिरोध जो होता है कैपिटल आर, यानी कि सब पार्श्वक्रम के लिए आपका फार्मूला आपको पता होगा कि एक बटा में आर होता है is equal to एक बटा में आर वन है प्लस एक बटा में क्या are to. ये आपका फार्मूला है समांतर क्रम के लिए। दोस्तों इसी तरह से यदि दो प्रतिरोध हो तो दो प्रतिरोध है तो दो तक हम ले गए हैं, ऐसे ही डैश डैश करते करते यदि जहां तक रहेगा हम लोग वहां तक ले चलेंगे। चलिए एक बटा में आर आपका हो जाएगा, यहाँ से हम लोग गणना कर लेते हैं ताकि स्टेप हम लोग को खुद ही जो है कि स्पेस कम है। यहाँ से हो जाएगा एक बटा में आर is equal to एक बटा में आर वन का मान कितना है, एक ओम है, प्लस एक बटा में are to का मान कितना है, एक पर जो है कि छः जीरो, चार पाँच छः, ठीक है। अब एक बटा में आर बराबर आपका हो जाएगा टोटल इसका जो है कि एलसीएम लेंगे तो एक पर कितना जीरो हो जाएगा, छः जीरो, ठीक है। अब एक से इसमें डिवाइड करेंगे तो एक पर कितना छः बढ़ जाएगा, जीरो, छः जीरो जीरो बढ़ गया, प्लस इससे तो टोटल आपका कट गया एक बार, तो एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक हो जाएगा, लेकिन अभी एक बटा में आर समतुल्य प्रतिरोध निकालना है तो यह हो जाएगा यानी कि इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, यानी कि दस लाख में यदि हम लोग एक जोड़ देते हैं तो आपका कितना हो जाएगा, देखिए एक दो तीन हुआ चार पाँच और जीरो, छः वाले में जीरो में जो है एक अंक आपका ऐड हो जाएगा और डिवाइड बाई कितना हो जाएगा, इतना तो आपको क्लियर हो रहा है ना। चलिए इसके बाद हम लोग करना क्या है, आपको टोटल आर चाहिए ना, सिर्फ आपको आर निकालना है, जो जो आर होता है वह समतुल्य प्रतिरोध होता है, तो आर की हम लोग गणना करेंगे तो यहाँ से सिर्फ आर की गणना करेंगे तो हम लोग यहीं से हम जो है कि समझा देते हैं आपको। चलिए हम यहाँ से ले लेते हैं। तो आर की यदि हम लोग गणना करते हैं तो हो जाएगा आर बराबर, देखिए आर की गणना करने के लिए इसको हम लोग घुमा देंगे तो या मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, तो ये टोटल आपका मान पलट जाएगा, ये हो जाएगा एक पे जो है कि छः जीरो और डिवाइड बाई क्या, ठीक है, टोटल मान, क्योंकि जो आर है यदि इसको हम लोग यदि पलट दें यानी कि आर बटा में एक हो जाएगा, यानी कि आर सिर्फ होगा, या आप जो है कि मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, क्योंकि मल्टीप्लाई करके आर का मान निकालेंगे तो इतना आपका होगा। इसके बाद करेंगे क्या, आर is equal to आप डिवाइड करेंगे तो आपको आएगा जीरो पॉइंट नाइन नाइन क्या इतना ओम। दोस्तों आप लोग जो है कि डिवाइड करके देख सकते हैं, क्योंकि डिवाइड यदि करेंगे हम तो ज़्यादा समय लगेगा, लेकिन वीडियो आपका बहुत ही लंबा भी हो जाएगा, क्योंकि आपके अभी दो प्रश्न चल रहे हैं, आपको टोटल आपके अभी चार प्रश्न बताने हैं, यानी कि दो प्रश्न है और दो प्रश्न आपको बताना है। चलिए ये तो आपका एक का मान हुआ ना। चलिए अब आते हैं किस पे, बी पे। बी की गणना की जाए तो बी के लिए आपको कितना है उसको जरा समझ लीजिए। बी के लिए आर वन कितना है, आर वन बराबर कितना है एक ओम, और are to बराबर कितना है दस के घात तीन ना, यानी कि एक पर जो है कि तीन जीरो, ठीक है। इसके बाद आर थ्री का मान कितना है एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि इतना ओम। क्लियर हो रहा है ना, यानी कि तीन तो रेजिस्टेंस आपके जोड़ दिए गए हैं। इसके बाद देखिए समतुल्य प्रतिरोध इसका भी तो निकालना है, तो आप यहाँ पे लिख लीजिएगा पार्श्व क्रम में समतुल्य प्रतिरोध यानी कि वन बाई are, यहाँ से आपका हो जाएगा formula one by R is equal to one बटा में आर वन प्लस वन बटा में क्या आर टू प्लस वन बटा में कितना आर थ्री. यहाँ तक थ्री तक ले चलेंगे, क्योंकि टोटल आपके रेजिस्टेंस कितने लगाए गए हैं इसमें पार्श्व क्रम में तीन, तो देखिए तीन रेजिस्टेंस लगाए गए हैं, तो यहाँ से आपका हो जाएगा एक बटा में आर is equal to एक बटा में आर वन का मान वन प्लस एक बटा में are to का मान कितना है, ठीक है, इसके बाद प्लस एक बटा में अब इनका क्या ले लेंगे, एलसीएम। तो इसका एलसीएम आपका हो जाएगा क्या, देखिए इसका एलसीएम आपका हो जाएगा, ठीक है, एक पर छः जीरो होगा या नहीं होगा, एलसीएम आपका देखिए ये आपका बड़ा है तो यही एलसीएम होगा, एलसीएम आप निकाल भी सकते हैं, ठीक है। अब एक से डिवाइड करेंगे तो यह हो जाएगा एक पे छः जीरो, ठीक है, तीन तीन छः है ना, प्लस अब इसमें देखिए तीन जीरो से तीन जीरो कट जाएगा, आपका एक पे अभी तीन जीरो बच गया, प्लस ये डिवाइड हो जाएगा, सिर्फ कितना बच जाएगा, वन। इतना तो आपको क्लियर हो रहा है ना। चलिए बिल्कुल आपको समझ में आ जाएगा। और यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। अब यहाँ से आपका हो जाएगा एक बटा में आर बराबर, ठीक है, सभी को ऐड करेंगे तो देखिए एक दो तीन चार, यानी कि एक दो तीन चार, चौथा वाला में एक जुड़ेगा, इसमें ध्यान से देखिएगा इसमें एक जुड़ेगा, यानी कि सभी को जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा क्या, ये हो जाएगा एक दो तीन, एक दो तीन, यानी कि इसमें एक जुड़ जाएगा तो आपका हो जाएगा वन, ये हो जाएगा। इसके बाद इसमें एक जुड़ जाएगा तो आपका क्या हो जाएगा जीरो जीरो वन, और डिवाइड बाई कितना हो जाएगा एक दो तीन चार पाँच छः, इसको आप जोड़ सकते हैं, ठीक है। आपको टोटल आप जोड़ेंगे तो आपका इतना ही फाइंड किया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इसका भी कैपिटल आर निकालेंगे तो ये भिन्न पलट जाएगी, यानी कि एक पे आपका छः जीरो हो जाएगा, तीन तीन छः अधिक हो गया एक, और डिवाइड बाई आपका कितना हो जाएगा, ठीक है। इतना क्लियर हो रहा है ना। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। और आर बार यदि हम लोग डिवाइड कर देंगे तो आएगा zero point nine nine ohm. लेकिन एक बात याद रखिएगा, यदि दोनों प्रतिरोधों को यानी कि ए और बी वालों को, यानी कि दोनों को प्रतिरोधों को यदि पार्श्व क्रम में जोड़ा जाता है तो दोनों का ये क्या है, समान है। यानी कि हम लोग कह सकते हैं कि दोनों अवस्थाओं में समतुल्य प्रतिरोध क्या है, समान है। दोनों अवस्थाओं में प्रतिरोध, समतुल्य प्रतिरोध क्या है, समान है। अतः पार्श्व क्रम में संयोजन के, यानी पार्श्व क्रम में संयोजन पर यानी समतुल्य प्रतिरोध का मान क्या होता है, घटता है। यानी कभी भी हम लोग पार्श्व क्रम में किसी भी रेजिस्टेंस को यदि जोड़ते हैं तो उसका मान क्या होता है, घटता है। यही आपको क्या करना था, प्रदर्शित करना था। तो आप देख लीजिए हर एक स्टेप में, यानी कि ए का भी यही प्रक्रम है, यानी कि ए के लिए भी हम लोग जब निकाले हैं तो आपका आया है 1.99, लेकिन एक से भी यह कम हो गया है। यहाँ पर रेजिस्टेंस आपका एक था, एक ओम का था, लेकिन एक ओम से घट करके यह 0.999 ओम हो गया है, ठीक है। तो आपका ये बताइए, पार्श्व क्रम में जब भी आप रेजिस्टेंस जोड़ेंगे तो आपका मान घट रहा है या बढ़ रहा है, बढ़ेगा। यानी कि हर स्थिति में, यानी कभी भी हम लोग पार्श्व क्रम में यदि हम लोग रेजिस्टेंसों को जोड़ते हैं तो उसका मान क्या होता है, घटता है। लेकिन यहीं पर यदि इन्हीं रेजिस्टेंसों को हम लोग श्रेणी क्रम में यदि जोड़ देते हैं तो उसका मान क्या होता है, बढ़ने लगता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि दोनों स्थितियों में पार्श्वक्रम का जो है कि समतुल्य प्रतिरोध समान है, अतः पार्श्वक्रम में रेजिस्टेंसों को यदि जोड़ा जाता है तो उसका मान क्या होता है, प्रतिरोध का मान घटता है। आपका यही बताना था, करें कि आप क्या निर्णय ले सकते हैं, तो हम लोग यही निर्णय ले सकते हैं। यदि हम लोग पार्श्वक्रम यदि ए और बी का निकाले हैं तो पार्श्वक्रम समान है, यानी समतुल्य प्रतिरोध जो है कि उसका समान है, पार्श्वक्रम में जोड़ा गया था तो, लेकिन इसका जो है समतुल्य प्रतिरोध का मान क्या होता है, घटता है। दोनों स्थिति में समतुल्य प्रतिरोध का मान क्या हो रहा है, घट रहा है, लेकिन दोनों का जो है कि समतुल्य प्रतिरोध क्या हुआ, समतुल्य प्रतिरोध क्या है, समान है। तो यही आपका जो है कि निर्णय लेना था। चलिए हम लोग अब देखेंगे दूसरे को, दूसरा आपका क्या है, चलिए हम लोग दूसरा भी स्टार्ट कर लेते हैं। Hello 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 hello. तो ये आपका जो है कि स्टार्ट कर रहे हैं दूसरा, ठीक है। दूसरा हम लोग देखते हैं सेम प्रोसेस क्या चलेगा, वही प्रोसेस चलेगा। इसमें भी जो है कि आपको जो है कि पार्श्वक्रम में संयोजन दिया हुआ है, इसमें भी हम लोग समतुल्य रेजिस्टेंस प्रतिरोध निकालेंगे। जो समतुल्य प्रतिरोध होगा उसी जो है कि विद्युत धारा निकालेंगे, क्योंकि विद्युत धारा I बराबर होता है V अपान क्या आर। यदि वोल्टेज आपका दिया गया हो तो उसके लिए यदि हम लोग निकालेंगे तो आपका होगा I बराबर, यानी धारा निकाला जाता है, I बराबर होता है V अपान क्या आर. चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। पहले क्या आपको पूछ रहा है पहले वो देखिए। कह रहा है कि 100 ओम का एक विद्युत लैंप, चलिए आपका पहले क्या क्या कह रहा है उसको हम लोग लिखते चलेंगे, ठीक है। चलिए दे रहा है विद्युत लैंप, तो विद्युत लैंप जो है यह R1 यानी पहला प्रतिरोध मान सकते हैं विद्युत लैंप लैंप वाला, यानी कि R1 बराबर दिया हुआ है कितना, 100 ओम, ठीक है। अगला स्टेप क्या है, करीब 50 ओम का टोस्टर, टोस्टर है, यानी कि टोस्टर का जो प्रतिरोध है, तो टोस्टर का प्रतिरोध कितना है, R2 बराबर आपका कितना है, पचास, पाँच सौ ओम। आर टू बराबर कितना है, पाँच सौ ओम, ठीक है। थोड़ा हम देख लेते हैं, आखिर में टोस्टर ही तो है, अलग कुछ नहीं है ना।
विद्युत टोस्टर है, ठीक है। तो विद्युत टोस्टर है तो विद्युत टोस्टर तो हो गया। दूसरा दे रहा है कि जल फ़िल्टर, यानी कि जल फ़िल्टर है तो जल फ़िल्टर का प्रतिरोध कितना है? जल फ़िल्टर, जल फ़िल्टर का प्रतिरोध are to bar are three हो गया, आर थ्री बराबर कितना है? 500 ओम, ठीक है, ये आपका 50 ओम है। दूसरा क्या है? 500 ओम। लेकिन इसके बाद क्या कह रहा है कि 220 वोल्ट, यानी वोल्टेज आपका है, भी का वैल्यू जो है, यानी विभवांतर जो है आपका वोल्टेज जो है 220 वोल्ट के विद्युत स्रोत से पार्श्वक्रम, देखिए पार्श्वक्रम है यानी कि श्रेणी समांतर क्रम में जोड़ा जा रहा है, उस विद्युत स्त्री का प्रतिरोध क्या होगा जिसे यदि समान स्रोत के साथ संयोजित कर दे तो वही उतना ही विद्युत धारा लेती है जितना कि तीनों संयुक्त यानी युक्तियाँ लेती है। अब एक बात याद रखिएगा, करे जो तीनों प्रतिरोध हैं ये रेजिस्टेंस, यदि हम लोग इसको पार्श्व क्रम में जोड़ते हैं तो यह जो है कि उतना ही विद्युत धारा ले, जितना यह विद्युत धारा आपकी लेती है, ठीक है, उतना ही जो है कि आपका स्त्री यानी कि जो प्रेस है यानी कि स्त्री जो है उतना ही आपका जो है कि विद्युत धारा लेती है। इसका मतलब यह हुआ कि जितना इन दोनों का रेजिस्टेंसों का मान आएगा समतुल्य प्रतिरोध का, यानी कि जितना इनका समतुल्य प्रतिरोध आएगा वही समतुल्य प्रतिरोध जो है कि स्त्री का भी होगा, तभी वह जो है कि इन तीनों के बराबर जो है कि वह वोल्टेज लेगी, ठीक है। तो कह रहा है कि विद्युत धारा उतना ही लेती है जितनी तीनों युक्तियां ले रही है। यह भी ज्ञात कीजिए कि इस स्त्री विद्युत स्त्री से कितनी धारा प्रवाहित होती है। तो सबसे पहले एक बात याद रखिएगा कि जब भी धारा निकालना होगा तो भी अपन क्या लगाएँगे, आर. दोस्तों इसके लिए धारा के लिए कई फार्मूले हैं, तो जिसके अनुसार यानी जो जो मान दिया रहता है उसके अनुसार हम लोग धारा का फार्मूला लगाते हैं। इसमें हम लोग वोल्टेज मालूम है, रेजिस्टेंस भी मालूम है, लेकिन रेजिस्टेंस आपके कई हैं तो हम लोग को एक ही का रेजिस्टेंस निकालना है। यानी कि पहले प्रेस का स्त्री का हम लोग रेजिस्टेंस निकाल लेंगे और उसे टोटल वोल्टेज में यदि डिवाइड कर दिया जाता है तो आसानी से हम लोग धारा निकाल लेते हैं, निकाल सकते हैं कि विद्युत स्त्री जो है कितनी धारा आपकी ले रही है। चलिए हम लोग निकाल लेते हैं। पार्श्वक्रम में समतुल्य प्रतिरोध, पार्श्वक्रम में समतुल्य प्रतिरोध, तो पार्श्वक्रम में समतुल्य प्रतिरोध एक बराबर एक बटा में आर बराबर हो जाएगा एक बटा में आर वन प्लस एक बटा में are two plus एक बटा में कितना आर थ्री. चलिए एक बटा में ये तो कैपिटल आर हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से हम लगा देते हैं तो यह एक बटा में आर हो जाएगा बराबर एक बटा में आर वन कितना है, सौ ओम का है, प्लस एक बटा में are to कितने का है, पचास ओम, प्लस एक बटा में आर थ्री कितने का है, पाँच हजार ओम। ठीक है, पाँच हजार नहीं है, ये पाँच सौ ओम है ना, पाँच सौ ओम है, मिस्टेक हो गया। तो यहाँ से ये आपका हो जाएगा कितना, पाँच सौ ओम। तो एक बटा में आर बराबर हो जाएगा, इन दोनों का एलसीएम कितना हो जाएगा, पाँच सौ। ठीक है, तो सौ से इसमें मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे तो आपका कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका सौ पाँचे पाँच सौ, तो ये हो जाएगा पाँच धन, इससे डिवाइड कर देंगे तो आपका जीरो जीरो कट जाएगा, पाँच का बाद दस हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा दस प्लस इससे इसमें भाग देंगे तो आपका कितना हो जाएगा एक। ठीक है, इतना क्लियर हो रहा है ना। आगे चलते हैं, इसको जोड़ दीजिए, दस पाँच पंद्रह, पंद्रह और ये कितना हो जाएगा सोलह, बाटा में कितना पाँच सौ। लेकिन आपका जो समतुल्य रेजिस्टेंस निकालना है तो समतुल्य रेजिस्टेंस यदि आर निकालते हैं तो ये भिन्न पलट जाएगी, आपका 500 बाटा में कितना हो जाएगा सोलह, यानी कि इतना ओम, यानी कि टोटल जो रेजिस्टेंस हो रहा है, टोटल रेजिस्टेंस आपका इतना है। यदि हम लोग इसको डिवाइड कर देंगे तो आपका फाइंड हो जाएगा इकतीस पॉइंट टू फाइव ओम। ये आपका टोटल आपका समतुल्य प्रतिरोध है, ये भी समांतर क्रम का, क्रम का है। तो जो कह रहा है कि जितने ये तीनों प्रतिरोध जो है कि जितना मिलकर वोल्टेज ले रहे हैं, यानी कि धारा जितना ले रहे हैं उतना ही जो है कि स्त्री ले रही है। तो इसका मतलब कि जो प्रेस है उसका प्रतिरोध यदि इतना होगा तब जाकर के जो है कि उसके बराबर ये धारा लेगी। तो यहाँ से आपका हो जाएगा, लिखेंगे यहाँ पर कि स्त्री का प्रतिरोध, लिखेंगे कि विद्युत स्त्री का प्रतिरोध, विद्युत स्त्री का प्रतिरोध, प्रतिरोध कैपिटल आर, यानी कि जो कह रहा है, ध्यान दीजिएगा जो प्रश्न कह रहा है उसी के अनुसार हम लोग चले हैं। कहीं टोटल जो आपका रेजिस्टेंस का मान आ रहा है, यानी जितना वो वोल्टेज ले रहा है उतना स्त्री ले रही है, तो इसका मतलब इसका जो समतुल्य प्रतिरोध आ रहा है उतना ही इसका मतलब कि स्त्री का ही प्रतिरोध होगा। तो आर बराबर हो जाएगा, प्रतिरोध कितना हुआ इकतीस दशमलव कितना दो पाँच ओम। ठीक है, देखिए हर एक स्टेज, यानी कि वीडियो लंबा इसलिए हो रहा है क्योंकि हर एक स्टेज जो है कि आपको क्लियर बताया जा रहा है। यदि आप जो है कि यहाँ से आप समझ जाते हैं जो कि आप जो है कि आसानी से जो है कि छोटा भी आप करके लगा सकते हैं, लेकिन हमको जो है कि आपको जो है विस्तार से समझाना है। चलिए अब ये कह रहा है कि विद्युत यानी कि स्त्री द्वारा ली गई कुल धारा आपकी कितनी है। ठीक है, लिखेंगे कि अतः विद्युत स्त्री द्वारा, विद्युत स्त्री द्वारा, विद्युत स्त्री द्वारा ली गई धारा। तो धारा आपकी क्या होती है, आई ना, तो आई निकालना है तो आई बराबर हो जाएगा भी अपान क्या, आर. आई बराबर क्या हो जाएगा, भी अपान आर. तो धारा निकालना है तो धारा आई बराबर हो जाएगा वोल्टेज, बी वोल्टेज है ना, वोल्टेज आपका कितना दिया जा रहा है, 220 वोल्ट दिया जा रहा है, ठीक है, 220 वोल्ट बटा में आर. रेजिस्टेंस का मान कितना आया है पहले वो देखिए, रेजिस्टेंस का मान यानी डिवाइड हम लोग किए हैं तो 3.2 आया, यानी कि इकतीस दशमलव दो पाँच, इकतीस दशमलव कितना दो पाँच प्राप्त हुआ है। तो इकतीस दशमलव दो पाँच प्राप्त हुआ है तो वो तो आपका टोटल रेजिस्टेंस हो गया, यानी प्रतिरोध हो गया स्त्री का भी। लेकिन टोटल हम लोग आर की जगह पर इतना रखेंगे क्योंकि आपको कटाने में भी हम लोग को जो है कि आसानी होगी। तो यहाँ से हो जाएगा 500 बाटा में कितना 16, तो ये आपका हो जाएगा धारा आई बराबर हो जाएगा 200, धारा आई बराबर हो जाएगा 220 गुणे सोलह और बाटा में कितना 500, जीरो से जीरो क्या होगा कट जाएगा। अब देखिएगा यहाँ से ये आपका हो जाएगा आठ, ये आपका पाँच से कटा देंगे, पाँच से नहीं दो से कटा देंगे तो आपका कितना हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस दूना के पचास, ये हो जाएगा क्या आठ, ठीक है। अब यहाँ से हो जाएगा धारा आई बराबर हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर दीजिए, आठ दूनी सोलह को छः हासिल एक, आठ दूनी के सोलह, सोलह और एक क्या सत्रह बाटा में कितना पच्चीस। लेकिन यदि हम लोग डिवाइड कर दें, डिवाइड करने के बाद कितना आएगा सबसे पहले उसको देख लेते हैं, मल्टीप्लाई कहीं गलत ना हो। तो दो आठ है सोलह हो जाएगा, तो आठ पचे चालीस को शून्य आठ बार भाग जाएगी, ठीक है, हासिल चार हुआ, तो आठ दूनी के सोलह, सोलह चार कितना हो जा रहा है बीस हो जा रहा है, यानी कि अधिक हो जा रहा है आठ बार में, तो कब वाले चलेंगे सात बार, तो सात पचे पैंतीस को पाँच हासिल एक, हासिल तीन हुआ, और सात दूनी के चौदह, चौदह और तीन कितना हो गया सत्रह, एक हो गया। अब पॉइंट बढ़ाइए, जीरो बढ़ाइए, अभी भी भाग नहीं जा रही है, पुनः जीरो बढ़ाएंगे, इसके बाद जीरो, पच्चीस चौके क्या सौ, यानी कि आपका टोटल जो धारा बहेगी सात दशमलव जीरो एम, सॉरी सात दशमलव जीरो फोर एम, यानी कि सात दशमलव जीरो चार एम्पियर की धारा टोटल क्या होगी प्रवाहित होगी, किस में, स्त्री में। ये रहा आपका क्या आंसर। दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर कर लीजिएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं अगले क्वेश्चन को।
अभी जो है कि आप जो है कि दो प्रश्नों को देख चुके हैं और ये जो है आपके जो है कि शेष जो है कि दो प्रश्न हैं। दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। बहुत से जो है कि स्टूडेंट देखते भी हैं और लाइक भी नहीं करते हैं, अच्छा भी लगता है तो और कमेंट भी नहीं कर सकते हैं। मैं तो हमेशा बोलता हूँ कि यदि अच्छा नहीं लगता है तो अनलाइक भी जरूर कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि हर स्टेप में बताते रहिएगा किस स्टेप में आपको परेशानी हो रही है, उसका सोल्यूशन जो है कि और ईजी तरीके से किया जाएगा। तो दोस्तों चलिए ये आपका जो है कि स्टार्ट किया जा रहा है।
सबसे पहले आपको जो है कि अभी दो प्रश्न जो बताए गए हैं उसमें आपको ये भी बताया गया था कि यदि हम लोग किसी भी रेजिस्टेंस को यदि हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो आपका जो है कि रेजिस्टेंस का मान बढ़ता है, और यदि समांतर क्रम में यदि जोड़ देते हैं तो आपका वहीं पर रेजिस्टेंस का मान क्या हो जाता है, घट जाता है। तो आप इन बातों को याद रखिएगा, तो क्योंकि वही प्रोसेस आपका इसमें चलने वाला है। चलिए हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले ये कह रहा है कि दो ओम, तीन ओम तथा छह ओम के तीन प्रतिरोधों को किस प्रकार से आपको बताना है कि आखिर में हम लोग किस प्रकार से उसको जोड़ें। जो तीन रेजिस्टेंस आपके दिए गए हैं, तीनों रेजिस्टेंसों को किस प्रकार से यदि जोड़ा जाए कि आपका संयोजित करें कि संयोजन का जो कुल प्रतिरोध है, पहला नंबर एक चार ओम प्राप्त हो, नंबर दो एक ओम। सबसे पहले ये सबसे पहले ये जो है कि आप बात ध्यान में रखिएगा कि चार ओम दिया है और एक ओम दिया है। सबसे पहले तो हम लोग बी वाला जो एक ओम है, एक ओम तो हमको समझ में आ जा रहा है, आपको भी समझ में आ गया होगा पहले ही कि आखिर में एक ओम जब दिया है तो इन तीनों रेजिस्टेंसों जो है यानी कि दो, तीन और छः ओम, यानी कि जो तीन रेजिस्टेंस आपके लगाए गए हैं, इन तीनों मानों से जो है कि आपका एक ओम कम है, क्योंकि ना ही दो है, ना ही तीन से अधिक है, ना ही छः से, क्योंकि एक है ना, तो सभी रेजिस्टेंसों से मान इसका क्या है, कम। जब सभी प्रतिरोधों से मान इसका कम हो गया है तो हम तुरंत ही समझ जाएंगे इसका मतलब कि सभी रेजिस्टेंसों को किस क्रम में जोड़ा गया है, समांतर क्रम में। किस क्रम में, समांतर क्रम, क्योंकि समांतर क्रम में जब भी रेजिस्टेंसों को जोड़ा जाता है तो सभी रेजिस्टेंसों से मान उसका क्या आता है, कम आता है। इन बातों को आप याद रखिएगा। दूसरा ये कह रहा है कि चार ओम, तो चार ओम है तो इसका मतलब चार ओम जब दिया गया है तो इन तीनों प्रतिरोधों में से ये तो अधिक है, ठीक है, दो से भी अधिक है, तीन से भी अधिक है, ठीक है, जिससे आपका अधिक है उसके सीध, इसके ठीक जो है कि पीछे वाला मान एक साथ लेंगे और उसके आगे वाला जो मान है उसको एक साथ, यानी कि समांतर क्रम में दो प्रतिरोधों प्रतिरोधों को लेंगे, ठीक है, और जो सबसे छोटा है उसको हम लोग श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। पहले आप लोग तो बात बहुत होती है। चलिए ए बराबर ए, पहला कह रहा है कि चार ओम के लिए, कितने ओम के लिए, चार ओम, चार, इसको हिंदी में भी लिख दे रहे हैं, चार ओम के लिए प्रतिरोधों का संयोजन, ठीक है। तो जो आप प्रतिरोध का संयोजन करेंगे तो आप वास्तव में उसको सॉल्व भी करके दिखाएंगे कि वास्तव में हाँ ये जो आपका संयोजन किया गया है आखिर में चार ओम आ रहा है कि नहीं। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। चलिए एक ये रेजिस्टेंस लगा दे रहे हैं हम, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग दो रेजिस्टेंसों को लगाएंगे, ठीक है।
ठीक है, इतना क्लियर हो रहा है ना। अब देखिए यह मान लेते हैं ए सिरा हो गया, ये आपका क्या होगा बी, यहाँ पर ही मान सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग दो ओम रख देंगे और ये आपका जो रेजिस्टेंस है, इन दो रेजिस्टेंसों को यानी कि तीनों ओम और जो छः ओम है इसको जो एक समांतर क्रम में लेंगे। ये तीन ओम हो गया और ये क्या हो गया छः ओम, ठीक है, क्लियर हो रहा है। क्योंकि तीन और छः के बीच का जो मान है आपका कितना है चार, ये तो क्लियर हो रहा है ना। चलिए वास्तव में हम लोग देखते हैं जो आपका जो है कि ये जो संयोजन बना हुआ है वास्तव में आपका सत्य है या असत्य है, कि इसको सॉल्व करने पर जो है चार ओम आता है या नहीं। यदि ध्यान दीजिएगा, यदि नहीं आएगा तो आपका जो है ग्राफ आपका गलत है। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए सबसे पहले ये मान लेते हैं ये आर वन हो गया, are to हो गया, ये क्या हो गया आर थ्री, ठीक है। ऐसे तो आप लोग कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये आपका जो मान है इसको सबसे पहले हम लोग ऐड करके एक बनाएंगे। इसको ऐड करके क्या बनाएंगे एक, क्योंकि ये जो समांतर क्रम में है, समांतर क्रम में इसको सॉल्व करेंगे समांतर क्रम से तो आपका सॉल्व होगा तो एक रेजिस्टेंस लगेगा, ठीक है। तो एक रेजिस्टेंस लगेगा तो एक रेजिस्टेंस जब लग जाएगा तो उसके लिए ग्राफ क्या बनेगा, उसका भी ग्राफ खींचेंगे। चलिए तो मान लेते हैं इसमें, मान लीजिए इस समांतर क्रम के लिए, ये समांतर क्रम में है ना, तो मान लेंगे कि आर वन माना आर वन बराबर दो ओम, इसको are to are three कर लीजिए, ठीक है। और are to बराबर कितना है तीन ओम है, और आर थ्री बराबर कितना है छः ओम, ठीक है। तो अब इसके लिए ना मान लेते हैं ए बी और ये सी हो गया ना, अब मान लेते हैं बी सी के बीच पहले निकाल लीजिए समतुल्य प्रतिरोध, तो एक बटा में आर समांतर कर लिए, एक बटा में आर बराबर एक बटा में क्या are to कर दीजिए, या आप लोग नहीं है तो आर वन are to हो गया ना, तो इसको ऐसे कर लीजिए। चलिए ठीक है, एक बटा में क्या are two plus एक बटा में क्या आर थ्री, क्योंकि इसको आर वन are to माना गया तो इसको तीन तीन रेजिस्टेंस ले लिए गए हैं, ठीक है। दो आर वन are to और आर थ्री, इन दोनों का नामकरण पहले कर दिया गया और इन दोनों को एक साथ जोड़ दीजिएगा। एक बटा में आर बराबर हो जाएगा एक बटा में आर वन are to कितना है तीन प्लस एक बटा में आर आर थ्री कितना है छः, ये आपको हो जाएगा एक बटा में are is equal to छः, तीन दूनी के छः, दो प्लस कितना एक बराबर कितना हो जाएगा तीन बटा में छः, कटा दीजिए तो ये आपका हो जाएगा आर. पहले तुल्य प्रतिरोध निकाल लीजिए, यहाँ से कर लीजिए तुल्य प्रतिरोध आर बराबर, इसको हम पलट देंगे तुल्य प्रतिरोध निकल जाएगा, ये हो जाएगा छः बटा में क्या तीन, तीन दूनी के छः, आर बराबर कितना हो गया दो। यानी कि जो आपका ये ग्राफ बनेगा दोनों का समांतर तो निकल गया ना, लेकिन अब इसका ग्राफ क्या बनेगा ध्यान से देखिएगा।
अब देखिए दोनों मिलकर अब, अब देखिए दो की जगह पर अब एक रेजिस्टेंस लगाएंगे, वो भी कितने ओम का लगाएंगे, दो ओम का ये लग गया, और ये तो पहले का दो ओम का मौजूद है ना, दो ओम का, तो ये मान लीजिए ए सिरा हो गया, ये क्या बी। अब इसका समतुल्य प्रतिरोध देखते हैं कितना आता है, तो समतुल्य प्रतिरोध आर बराबर हो जाएगा, फिर आर वन प्लस क्या हो जाएगा are to, ठीक है। मान लीजिए आर वन का मान कितना है, दो प्लस क्या दो बराबर कितना, चार ओम। क्लियर हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर आर, आर का मान निकाला गया है, तो R one plus R two बराबर कितना हो जाएगा, चार ओम, ठीक है। यहाँ से आइए, अब अगले स्टेप क्या कह रहा है, बी आपका कह रहा है, बी है कि एक ओम, ठीक है, एक ओम प्राप्त करने के लिए प्रतिरोधों का क्या संयोजन। देखिए एक ओम प्राप्त करने के लिए, यानी कि लिखेंगे कि एक ओम के लिए प्रतिरोधों का संयोजन। तो एक ओम प्राप्त किया जाएगा, तो एक ओम के लिए देखिए सभी मानों से ये कम है, यानी जो तीनों ओम के प्रतिरोध लगाए गए, तीनों, तीनों जो प्रतिरोध लगाए गए हैं, ठीक है, तीनों प्रतिरोधों से जो है कि एक ओम कम है, तो इसका मतलब सभी प्रतिरोधों को आप किस क्रम में जोड़ा गया होगा, आपका समांतर क्रम में। तो यह हो जाएगा तीनों प्रतिरोधों किस क्रम में, समांतर क्रम, ठीक है। ये आपका ग्राफ ऐसे बन जाएगा, ठीक है। यह ए हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा बी। अब ये आपका हो जाएगा दो ओम का, तीन ओम का और ये कितने का, छः ओम का। तो अब देखते हैं जरा इसके लिए प्रतिरोध कितना आता है, वास्तव में एक ओम आता है या नहीं। जब ग्राफ आप बनाए हैं तो उसका मेंशन भी तो सेम आना चाहिए। एक ओम का जब ग्राफ बनाए हैं कि एक ओम प्राप्त होगा तो आपका एक ओम का आना चाहिए। तो चलिए समतुल्य प्रतिरोध, प्रतिरोध, तो समतुल्य प्रतिरोध बराबर आपका क्या हो जाएगा, एक बटा में आर बराबर, मान लीजिए यहाँ आर वन हो गया, are to हो गया और ये क्या हो गया आर थ्री. एक बटा में आर वन प्लस एक बटा में are two plus एक बटा में क्या आर थ्री. एक बटा में आर बराबर हो जाएगा एक बटा में आर वन का मान कितना है, आर वन का मान कितना है दो ओम प्लस एक बटा में are to का मान कितना है तीन ओम प्लस एक बटा में आर थ्री का मान कितना है छः ओम। एक बटा में आर बराबर हो जाएगा आपका एलसीएम ले लीजिए छः होगा, दो तिहाई छः, तीन प्लस तीन दूनी के छः, दो प्लस ये हो जाएगा एक, बराबर हो जाएगा तीन दो पाँच और कितना छः बटा में छः, ये छः से छः क्या होगा कट जाएगा, यानी कि आपका आर बाई एक बटा में आर है ना, तो इसको आर बराबर करेंगे तो सिर्फ कितना मिलेगा एक ओम।
क्योंकि ये भिन्न ये जो इसको जब पलटेगा तो आर बराबर सिर्फ़ वो भी पलटेगा तो इसका हर एक मानेंगे तो एक एक बटा में एक यानी कि एक ही रह जाएगा, यानी कि ये रहा आपका क्या आंसर। क्या आपका जो ग्राफ बनाया गया है सही है या गलत है? सही है, क्योंकि आपका एम एक ओम तो आया है, यानी ग्राफ उसका सही है। इसका भी जो है कि चार ओम आया है तो इसका भी ग्राफ क्या है, सही है। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके जरूर बताइए। चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन। कह रहा है कि चार ओम, आठ ओम, बारह ओम तथा चौबीस ओम प्रतिरोधों की चार कुंडलियों को किस प्रकार संयोजित किया जाए कि संयोजन से नंबर एक अधिकतम, नंबर दो न्यूनतम, यानी कि न्यूनतम प्रतिरोध प्राप्त हो सके। यानी कि आपको किस क्रम में अब जोड़ना है कि सबसे एक बार अधिकतम मान निकालना है। तो अधिकतम मान के लिए हम लोग को पता है कि जब रेजिस्टेंसों को जो है यदि श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है तो अधिकतम मान निकलता है, और उसी को यदि समांतर क्रम में जोड़ जाता है, जोड़ा जाता है तो सबसे कम मान निकलता है। इसका मतलब यह हुआ कि जो चार प्रतिरोध दिए गए हैं, चार ये कुंडलियाँ दी गई हैं, तो चार कुंडलियों में से एक बार हम लोग कम के लिए यदि हम लोग कम निकालना है तो हम लोग समांतर क्रम में जोड़ेंगे कम के लिए, और एक बार अधिकतम मान निकालना है तो हम लोग किस क्रम में जोड़ेंगे, श्रेणी क्रम में। चलिए यहाँ पर थोड़ा दिख नहीं रहा था तो इसको हम सही कर दिए हैं। यहाँ पर ध्यान से देख लीजिएगा कैसे कैसे आपका निकाला गया है, ठीक है। तो ये तो आपका निकल गया एक ओम का, और ये आपका कितना रहा, चार ओम। तो ये जो आपका प्रति जो है कि ग्राफ बनाया गया है चार ओम का है, और ये कितने ओम के लिए है, एक ओम के लिए। चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं अगले क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए तो अब आपका क्या कर रहा है जो, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है ये कि यदि आपका एक आर वन जो है, मान लेते हैं आर वन बराबर चार ओम है, ठीक है। दूसरा है are to बराबर आपका कितना ओम, आठ ओम है। तीसरा है आपका आर थ्री बराबर कितना ओम है, बारह ओम है। और आपका चौथा है आर फोर बराबर कितना है, चौबीस ओम। तो कह रहा है चार प्रतिरोधों को आखिर किस संयोजन में जोड़ा जाए कि नंबर एक कह रहा है, ए कह रहा है कि अधिकतम, तो किस क्रम के लिए, पहले अधिकतम के लिए, तो लिखेंगे अधिकतम मान के लिए अधिकतम मान के लिए। तो अधिकतम मान के लिए किस तरह से जोड़ेंगे पहले वो देखिए। अधिकतम मान के लिए हम पहले अभी आपको बताते आ रहे हैं कि अधिकतम मान निकालना होता है तो सभी को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। किस क्रम में दोस्तों? श्रेणी क्रम, ठीक है। तो ये आपका जोड़ दे रहे हैं हम, यह चार ओम हो गया, आठ ओम हो गया, ठीक है, ये आपका कितना हो गया, बारह ओम का हो गया, ये आपका कितने का हो गया, चौबीस ओम का। ये आपका ग्राफ बना दिए हैं। मान लीजिए यह ए सिरा हो गया, यहाँ पर बी सिरा हो गया, यहाँ पर सी हो गया, और यहाँ पर आपका क्या हो गया, डी हो गया, और यहाँ पर क्या हो गया, ई, ठीक है। ऐसे आप लोग जोड़ सकते हैं। तो निकालेंगे हम अधिकतम के लिए ना है, तो अधिकतम के लिए क्या, समतुल्य प्रतिरोध, समतुल्य प्रतिरोध। तो समतुल्य प्रतिरोध अधिकतम के लिए होता है कैपिटल आर बराबर, ये आर वन है, are to है, आर थ्री है, और ये क्या है, आर फोर, ठीक है। हो जाएगा R one plus R two plus R three plus क्या, आर फोर. तो आपका हो जाएगा आर बराबर समतुल्य प्रतिरोध, आर वन कितना है, चार प्लस are to कितना है, आठ प्लस आर थ्री कितना है, बारह प्लस आर फोर कितना है, चौबीस, ठीक है। जोड़ दीजिए कैपिटल आर बराबर चार दो छः, ठीक है, छः चार दस, दस आठ अठारह को आठ, हासिल कितना हुआ, एक हुआ, एक दो तीन, तीन और एक हासिल कितना हुआ, चार, यानी कि ये रहा आपका क्या आंसर। यानी कि यह किसके लिए है, अधिकतम मान। यानी कि जब हम लोग अधिकतम मान निकालना चाहते हैं तो अधिकतम मान निकालने के लिए हम लोग रेजिस्टेंस को किसमें जोड़ेंगे, श्रेणी क्रम में, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगली बार क्या कह रहा है कि बी आपका कह रहा है कि निम्नतम प्रतिरोध प्राप्त हो, यानी कि अब हम लोग चलेंगे बी में कि निम्नतम प्रतिरोध, प्रतिरोध प्राप्त करने के लिए। तो पहले ही हम बताए हैं कि जब न्यूनतम प्रतिरोध, कम से कम प्रतिरोध यदि प्राप्त किया जाता है तो उसको हम लोग सभी रेजिस्टेंसों को, यानी जितना आपका रेजिस्टेंस होगा सभी रेजिस्टेंसों को जो है कि समांतर क्रम में जोड़ देंगे तो आपका सबसे कम प्राप्त होगा रेजिस्टेंस। चलिए निकाल लीजिए यहाँ से, चार रेजिस्टेंस है ना, तो हम लोग चारों रेजिस्टेंसों को जोड़ देंगे, ठीक है। तो चारों रेजिस्टेंसों को हम लोग जोड़ कर देख लेते हैं।
ठीक है, यह ए हो गया, ये क्या हो गया बी। तो रेजिस्टेंस आपके क्या क्या है पहले वो देख लीजिए, चार ओम के हैं, दूसरा है आठ ओम, तीसरा है आपका क्या है बारह ओम है, और चौथा आपका क्या है चौबीस ओम। चार रेजिस्टेंस लगा देंगे, आर वन are to वहाँ पे कर सकते हैं आप, ठीक है, कर लीजिएगा। तो लिखेंगे समतुल्य प्रतिरोध, समतुल्य प्रतिरोध। तो समतुल्य प्रतिरोध आपका क्या होता है, तो समतुल्य प्रतिरोध हम लोग निकालेंगे। समतुल्य प्रतिरोध एक बटा में आर, ठीक है, बराबर होता है एक बटा में क्या आर वन प्लस एक बटा में क्या are two plus एक बटा में कितना आर थ्री प्लस एक बटा में कितना आर फोर. इतना तो आपको क्लियर हो रहा है ना। चलिए यहाँ से हम लोग पुट कर लेते हैं, एक बटा में आर is equal to एक बटा में आर वन का मान कितना है चार धन एक बटा में are to कितना है आठ धन एक बटा में कितना आर थ्री कितना है बारह धन एक बटा में कितना है चौबीस। तो एक बटा में आर बराबर आपका हो जाएगा, एलसीएम ले लीजिए, तो एलसीएम आपका सभी का एलसीएम कितना हो जाएगा, सभी का एलसीएम यानी कि आठ चार आठ बारह और चौबीस का एलसीएम, यानी कि इन सभी का एलसीएम हम लोग निकालेंगे आठ चार और बारह का एलसीएम, तो आपका टोटल एलसीएम कितना होगा चौबीस होगा। तो जितना आपका एलसीएम फाइंड होगा उसी एलसीएम से जो है, उसी एलसीएम से जो है कि हम लोग सभी हरों का यदि डिवाइड कर दिया जाए, यानी कि ऐसे समझ सकते हैं कि जितना आपका एलसीएम फाइंड होगा सभी के हर से उस एलसीएम में क्या करना है भाग। जिस तरह से हम लोग एलसीएम का सवाल करते हैं, हल करते हैं, वैसे ही आपका ये भी किया जाएगा। तो आपका हो जाएगा कितना चौबीस। तो चार से चौबीस में भाग दे दीजिए, चार से चौबीस में भाग देंगे तो कितना हो जाएगा आठ होगा, तो आठ एकम आठ हो जाएगा प्लस आठ तरीके चौबीस, तो ये आपका चार छः छः होगा ना, छः प्लस आठ तरीके चौबीस, बारह दूनी के चौबीस प्लस चौबीस से कम चौबीस। यानी कि पहले देखिए कैसे हम किए हैं, पहले चार से चौबीस में भाग दिए हैं तो चार छः के चौबीस, छः बार, छः से एक में मल्टीप्लाई करेंगे छः प्लस तीन से आठ से जो है कि चौबीस में भाग, तो आठ तरीके चौबीस, तीन से एक में गुणा तीन हुआ, बारह दूनी के चौबीस दो हुआ, दो एकम दो प्लस चौबीस एकम चौबीस एक, इतना हुआ। तो एक बटा में आपका आर बराबर हो जाएगा
आठ तीन छः तीन नौ, नौ दो ग्यारह, ग्यारह एक क्या बारह बाटा में कितना चौबीस। तो यानी कि हम लोग समतुल्य प्रतिरोध यदि निकालते हैं इसका तो एक बटा में समतुल्य प्रतिरोध निकालेंगे तो आपका हो जाएगा आर बराबर, ये टोटल भिन्न पलट जाएगी। हमेशा ये बताया जा रहा है, हर एक वीडियो में बताया गया है, बारह दूनी के चौबीस यानी कि दो ओम। ये रहा आपका क्या आंसर, यानी कि ये आपका आंसर रहा। तो अधिक से अधिक यदि हम लोग रेजिस्टेंस का मान निकालना चाहते हैं तो आपको जो है कि श्रेणी क्रम में जोड़ना पड़ेगा। यदि कम से कम रेजिस्टेंस का मान निकलेगा निकालना चाहते हैं तो आपका जो है कि वह सभी जो भी रेजिस्टेंस आपका है सभी रेजिस्टेंस को किसमें जोड़ना पड़ेगा, समांतर क्रम में। तो ये रहा आपका प्रोसेस। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। बहुत से ऐसे लड़के हैं जो कि वीडियो देखते हैं, अच्छा भी लगता है लेकिन कमेंट भी नहीं कर सकते हैं और लाइक भी नहीं करते हैं। ऐसा मत कीजिए, यदि वीडियो अच्छा नहीं लगा है तो अनलाइक जरूर कर दीजिए कर दीजिएगा और हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा है। चलिए इस तरह से हमारे साथ जुड़े रहिएगा और पार्ट थ्री जो है कि आपको जल्दी आने वाला है और पार्ट थ्री को देखने के लिए हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक में जाइए, वहाँ पर क्लिक कीजिए, आपका जो है पार्ट थ्री वहाँ पर मिलता रहेगा। चलिए दोस्तों आपको लेकर चलते हैं पार्ट थ्री।